दोस्तों चलिए हम जानेंगे गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब बनने की स्थिति। यानी जो गोलीय दर्पण, अवतल या उत्तल दर्पण होगा, उनकी प्रतिबिंब बनने की स्थिति कब कब हो सकती है। तो फ्रेंड्स पहला पॉइंट है, जब प्रकाश किरण दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होती है तो दर्पण से परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर गुजरती है या फोकस से होकर आती हुई प्रतीत होती है। मतलब ये है, ये कोई दर्पण है। अब फ्रेंड्स ये दर्पण कैसा है, इसके उभरे हुए पार्ट पर पॉलिश हुई हुई है और जिसके उभरे हुए पार्ट पर पॉलिश हुई हुई होती है वो दर्पण होता है अवतल दर्पण। अब पॉइंट्स क्या कहता है कि जब प्रकाश किरण दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होती है, यानी अगर कोई हम प्रकाश किरण इस मुख्य अक्ष के समांतर डालते हैं, क्या होगा, इस परावर्तक पृष्ठ से टकराने के बाद वो परावर्तित होगी, यानी उसका रिफ्लेक्शन होगा, क्योंकि ये पृष्ठ परावर्तक पृष्ठ है, चमकीला पृष्ठ है और जब भी किसी चिकने तल पर कोई प्रकाश किरण पड़ती है तो वो रिफ्लेक्टेड जरूर होती है। तो फ्रेंड्स इसीलिए जब हम मुख्य अक्ष के समांतर, इसके समांतर हम कोई भी प्रकाश किरण अगर डालते हैं तो टकराने के बाद
फोकस से होकर गुजरती है।
इसका फोकस पॉइंट बीच में होगा। तो फ्रेंड्स मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली जो प्रकाश किरण है वो परावर्तन के बाद मुख्य फोकस से होकर गुजरेगी।
अब आप मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण को कहीं से भी डालेंगे, वो किरण मुख्य फोकस से होकर ही गुजरेगी।
अब दोस्तों इसका दूसरा पॉइंट है, जब प्रकाश किरण दर्पण की वक्रता केंद्र से होकर आती है तब वे परावर्तन के बाद उसी मार्ग से लौट आती है। मतलब दोस्तों प्रकाश की किरण को अब वक्रता केंद्र से होकर डालेंगे। जब भी कोई प्रकाश की किरण अगर वक्रता केंद्र से होकर आती है, जैसे ये वक्रता केंद्र से होकर एक प्रकाश की किरण आई, तब ये परावर्तन के बाद उसी मार्ग से लौट जाती है। जब कोई भी प्रकाश किरण आती है तो परावर्तक पृष्ठ से टकराकर उसका परावर्तन जरूर होता है। फ्रेंड्स गोलीय दर्पण में अगर कोई प्रकाश किरण वक्रता केंद्र से होकर आती है तो वो उसी मार्ग से वापस लौट जाती है। जैसे ये आई अब इसी मार्ग से वापस भी लौट जाएगी। यही इसका है सेकंड पॉइंट। दोस्तों अब थर्ड पॉइंट है, दर्पण के ध्रुव P पर आपतित प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के साथ जितना कोण बनाती है उतना ही परावर्तित प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के साथ बनाती है। यानी जब कोई प्रकाश की किरण दर्पण के ध्रुव पर आपतित होगी, जैसे ये कोई प्रकाश किरण हमने यहाँ से दर्पण के ध्रुव पर आपतित की, तो ये किरण कुछ ना कुछ कोण बनाती हुई आएगी। माना इस किरण ने थीटा कोण बनाया, तो इसमें कहा गया है कि उतना ही परावर्तित प्रकाश किरण मुख्य अक्ष के साथ बनाती है, यानी ये आपतित किरण जितना भी कोण बना रही है ये परावर्तक पृष्ठ से टकराएगी, टकराने के बाद परावर्तित होगी तो परावर्तित प्रकाश की किरण भी उतना ही कोण बनाएगी। कहने का मतलब है जिस कोण से आपतित ये किरण हो रही है उतने ही कोण से ये परावर्तित भी हो जाएगी। अगर ये कोण थीटा है तो ये कोण भी थीटा ही बनेगा। दोस्तों लास्ट पॉइंट है इसका कि जो किरण अवतल दर्पण में फोकस से होकर तथा उत्तल दर्पण में फोकस की ओर आपतित होती है वह दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। यानी कोई प्रकाश की किरण अवतल दर्पण में फोकस से होकर आपतित होती है, जब भी कोई प्रकाश की किरण फोकस से होकर आपतित होगी तो वो दर्पण से परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। जब ये आएगी तो परावर्तक पृष्ठ से टकराएगी और टकराने के बाद जब ये परावर्तित होती है तो इसमें कहा गया है कि परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। मतलब ये किरण फोकस से होकर आई लेकिन परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी, यानी परावर्तित ये मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी।